श्री सदगुरु महाराज की जय। संत सदगुरु Maharshi Mehi परमहंस जी महाराज की शिक्षाप्रद कहानियाँ, श्रुत लेखक महर्षि Santsevi परमहंस जी महाराज। संत निंदा स्तुति में सम रहते हैं। संत kabir Sahab ने कहा है, निंदक नियर राखिए आंगन कुटी छवाए, बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुभाए। सबसे बड़ा पुण्य क्या है, सबसे बड़ा पाप क्या है? गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में लिखा है, परम धर्म स्तुति विदित अहिंसा, पर निंदा सम अघ न गरिंसा। अर्थात सबसे बड़ा पाप है किसी की निंदा करनी, इसलिए कि जिसकी निंदा की जाती है उस बेचारे का कलेजा कटता है, अर्थात उसके मन में घोर कष्ट होता है। अगर उसमें अवगुण अधिक है और गुण कम है तो गुण कम होने वाले को पहले नरक मिलता है और जिसमें गुण अधिक है उसको चीरकाल तक सुख मिलता है। निंदा करने में यही होता है। इसलिए महात्मा इन दोनों में सम रहते हैं, चाहे उनकी निंदा करो चाहे स्तुति करो। निंदा करो तो तुम जानो और स्तुति करो तो सो तुम जानो। संत लोग निंदा सह लेते हैं। संत kabir Sahab ने काशी में अपनी हंसी आप कराई। कहा है, कासी में हाँसी करी गनिका संग लगाए। इसलिए फगवा holi में लोग गाते हैं, सुन ले भैया मोर कबीर। kabir Sahab के हाथ में एक बोतल गंगा जल से भरी तथा एक ओर वेश्या दूसरी ओर रविदास जी थे और स्वयं मस्त की तरह चलते थे, जैसे शराब पी रखी हो। एक नवाब थे बिजली खां, उन्होंने ऐसा देखा तो मन में सोचा कि संत कबीर ऐसे हो गए। दूसरे राजा थे वीर सिंह बघेल, kabir Sahab के वे शिष्य थे, उनके यहाँ भी गए। उन्होंने kabir Sahab को बैठने भी नहीं कहा, इसलिए kabir Sahab स्वयं बैठ गए। जब वे बैठे तो वीर सिंह बघेल ने कहा, आज आप इस तरह क्यों हैं? kabir Sahab ने कहा, निंदा करने वाले बहुत होते हैं तो वे मेरी निंदा करेंगे, लोग मुझको बुरा कहेंगे, इसीलिए मैंने ऐसा किया। पीछे बोले, लोग कहते थे कि बोतल में शराब है, लेकिन यह गंगा जल है। मैंने अपने पैर पर जो गंगा जी का पानी डाला, इसका मतलब यह है कि पुरी में जगन्नाथ जी के पट में आग लगी थी, उसी को मैंने इस पानी से बुझाया।
जिसकी लोग निंदा करते हैं उसका कलेजा कटता है, लेकिन जो समदर्शी होते हैं वे निंदा स्तुति में सम रहते हैं, किसी को दुर्वाक्य नहीं कहते हैं। kabir Sahab के लिए ही नहीं कहा जा रहा है, पहले के मुनि मुनीश्वर शाप दे देते थे, लेकिन संत लोग शाप नहीं देते थे। शांति संदेश, नवंबर सन उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी। श्री सदगुरु महाराज की जय।